यह पत्र देखना होगा क्या कुछ कालवाई होती है इस वी जानकारी मंडला से भी केंद्रे मंत्री फक्कन सिंक रस्ते ने मंडला में एक विवादित बयान दिया है नगर परश्ट के शपत ग्रहेंड समारों को सम्भोदित करते हुए फक्कन सिंक रस्ते ने नगर परशत CMU को कहा है कि सादान रहना CMU सहब पारशत तुम्हें बैल की तरह कॉचेंगे केंदरिय मतरी ने कॉंग्रेस पारशतों के संदर्भ में ये बोलते हुए वादिद बयान दिया था लेकिन कॉंग्रेस पारशतों ने समहरो का बहुष कार किया था के तैयार रहे हैं अगर कोई तक्लीव है तो आप हमको बताइए शियुमा साम आपको भी एक बैल की तरह कहुंचेगे तो सुना अपने के सरह से फगन सिंग कुलस्ते ने विवादित बयान दिया है और उसकी चर्चा अप लगातार हो रही है क्रिष्णा साहु जाद चर्चा के लिए मंडला सिमर सतलाई जोड़ रहे हैं क्रिष्णा इस तो तौर पर बयान जो इसकी चर्चा हो रही है लेकिन क्या कहना चाहते थे फगन सिंग कुलस्ते इस बारे में क्या जाड़कारी हमारे दिए कि अजी बिल्कु अवेंति का बताना शोओंगा कि यह महमला पूरा कलका बताया जा रहा है जहां पर नगर परिष्ण निवास है वहां का सपत ग्रंड समारो चला रहा था अध्यक्ष्पात्यक्च के साथ ही पार्ष्णों को सपत दिलाई जाने जाने वाली थ लेकिन यहां पर कॉंग्रेस के विधायक है उनकी फोटो नहीं लगने के कारण जो कॉंग्रेस पार्ष्ण प्रत्याशी है उन्होंने सपत ग्रंड का बहिश्कार कर दिया था जिसके बाद मंत्री फक्गन सिंग पुलस्ते वहां पर पहुंचे और उन्होंने पूचा कि य तो उन्होंने बताया कि यहां पर विधायक की फोटो नहीं लगी थी जिसके कारण से लोग पार्ष्ण प्रत्याशी है वो नहीं आये इसके बाद मंत्री जी गुसा गए और उन्होंने वहां पर कहा कि यह कोई राजनेती कारिक्रम नहीं है ना ही कोई वीजेपी का कारिक् कराएंगे उन्होंने कहा कि अभी अपना बहिष्कार कर रहे हैं यहीं पारशनने अगले साने वाले हैं वो अपने पांग साल में ये काम कराएंगे उन्हों ने इस बीच में उनसुँ जो जबान है जो फिसल गई और उन्होंने कहा जिए मुछ Yap बेल की तरह आपको ये पार्फ साथ अगले पांस साल पीछी के दर्वाजे से पहुंचने वाले हैं अवंतिका निश्य तर पर शुक्रिया आपका क्रिश्णा जानकारी के लिए निके कुल मिलाकर कॉंग्रेस पार्शोदू क्यों